नमस्कार। किसी को भी अपने देश में फिलिस्तीनी नहीं चाहिए, उनको हर तरह का सपोर्ट देने वालों को भी नहीं चाहिए। इसका एक कारण यह भी है कि फिलिस्तीनी उपद्रव करने के अलावा कुछ नहीं करना चाहते। कम से कम उनका नेतृत्व जो भी करता है उस उपद्रव मूल्य को एनकैश कराने के लिए ही करता है। Jordan के शाह ने उन्हें सहारा दिया था तो ये Jordan के शाह का ही तख्ता पलट करने में लग गए। तो फिर शाह ने उनको अच्छा सबक दिया। पच्चीस हजार से अधिक फिलिस्तीनी मारे, लेकिन उसके लिए अपनी असली अरब प्रजा या सेना के हाथ गंदे नहीं किए। अपनी सेना को ट्रेनिंग दे रहे पाकिस्तानी ब्रिगेडियर Zia-ul-Haq को ऑर्डर देकर उसके पाकिस्तान तथा कुछ अन्य मलेच्छ देशों के सैनिकों द्वारा ये फिलिस्तीनी मरवाए थे। ये वही Zia-ul-Haq थे जो आगे चलकर जनरल भी हुए और पाकिस्तान के सर्वे सर्वा भी। ये पच्चीस हजार फिलिस्तीनियों का संहार शत प्रतिशत कौम का अंदरूनी मामला था, जिस पर भारत का कोई कौमी बोलता नहीं है। सच्चाई तो यह है कि इस पूरी कौम को अपने शरणार्थी काफिर मुल्कों में ही भेजने होते हैं। उनका काम वहां जाकर कौम के लिए जमीन बनाना होता है। जो अपने यहां से कंफर्टेबल लाइफ छोड़कर दूर के काफिर देश में जाकर यात्रा में तकलीफें भी उठानी पड़े तो उठाकर उस टारगेट काफिर जमीन पर जाकर कौम के लिए उसे तैयार करे, वो ही सच्चा मुहाजिर माना जाता है और उसका सम्मान होता है। यात्रा में खप गया तो भी सवाब का हकदार है, क्योंकि वो उसका इरादा जानता है। जो अपने ही दीन बंधुओं के देश में आए और अपने ही दीन बंधुओं पर बोझ बने, वे न सम्मान के हकदार हैं और न ही उन्हें कोई मुहाजिर मानेगा। इसलिए जो यहां से पाकिस्तान गए, उन्होंने खुद को मुहाजिर कहना शुरू किया तो पाकिस्तान में मुहाजिर शब्द ही गाली बन गई। वापस आते हैं फिलिस्तीन पर। उनका वहां होना कई लोगों के लिए कमाई का धंधा है, जो रमजान में उनके नाम पर अपने सेविंग्स बढ़ाने के लिए सेव gaza सेव palestine की मुहिम चलाते हैं। अब सेव करने के लिए दुखियारे चेहरे भी चाहिए, तो फिलिस्तीन के नेता लोग वहां से ऐसी जगहों से रॉकेट अटैक करवाते हैं जहां से israel के जवाबी अटैक में नागरिक यानी बच्चे, महिलाएं और बूढ़े आदि मरेंगे। वैसे इनका अटैक भी कोई मिलिट्री टारगेट पर नहीं होता है। दहशत के लिए सिविलियंस को ही मारना इनका चौदह सौ वर्षों का चरित्र रहा है, लेकिन इनके सिविलियंस जवाबी कार्रवाई में मरे तो विक्टिम कार्ड खेलने के काम आते हैं। यूं तो israel इनको इनकी नीति से जवाब दे रहा है। मरना किसी को अच्छा नहीं लगता, फिलिस्तीनियों को भी नहीं। israel चाहता है कि जिनके बच्चे उसके जवाबी कार्रवाई में मरे वे नेताओं के खिलाफ खड़े हो।
क्योंकि नेता दूसरे देश में बैठकर युद्ध चलाता है और यहां इनके बच्चे मरते हैं। नेता वहां खुशहाल है, सात आठ बच्चे भी पैदा करता है जिनके ऐशो आराम की जिंदगी के लिए पैसे पैलेस्टीनियों की कुर्बानी देकर आते हैं। अब इसके खिलाफ भी आवाजें उठने लगी हैं, क्योंकि इन नेताओं के पास कोई देवी क्लेम तो नहीं है कि लोग इनके कहने पर मर जाए। वैसे हमें यह शरणार्थी पुनर्स्थापन को गौर से समझना चाहिए। स्वतंत्र भारत में पूर्व पश्चिम दोनों जगह से शरणार्थी आए, पहने वस्त्रों पर जान बचाकर आए, आज सेटल हो ही गए ना, क्योंकि वे सेटल हो जाए यह भारत का उद्देश्य था और वापस अपने पैरों पर खड़े हो जाना उनकी भी नीयत थी। 71 में पूर्व पाकिस्तान से आए या 91 में कश्मीर से भगाए हुए भी सेटल हो ही गए ना, क्योंकि सबको दोबारा खड़ा होना था। पैलेस्टीनियों का ऐसा नहीं है, न वहां वे जिम्मी हैं, न ही दोयम दर्जे का व्यवहार किया जाता है उनसे, सब बराबरी से मिलता है उन्हें। किसी मोमिन देश में यहूदियों के साथ ऐसा सलूक हो ही नहीं सकता, इसलिए वहां कोई यहूदी है भी नहीं। लेकिन उनको तो दबंगई करके ही रहना है, तो कौन गवारा करे। इसलिए अगर इस रमजान पर पैलेस्टीनी अगर अपने हमेशा वाले खुरापाती अंदाज में आ गए कुछ ज्यादा ही, क्योंकि ट्रंप ने फंड बंद किया था तो बाइडेन ने दे दिया, तो नेतन्याहू ने भी मौका लपक लिया कि इस बार आर पार ही कर देंगे, पूरा palestine खाली कर देंगे और कब्जा भी नहीं छोड़ेंगे। सब उम्मतियों की फटने का कारण यही है, क्योंकि israel palestine खाली कराएगा, लोगों को मारेगा नहीं, फिर ये सही में शरणार्थी बनकर उम्मत की जिम्मेदारी बन जाएंगे और वो कोई नहीं चाहता। वे वहीं रहे, हम उन्हें पैसे भेजते रहे ताकि वे israel को तकलीफ देते रहे और यहूदियों को तकलीफ देने का हमें सवाब भी मिलता रहे। सबके स्वार्थ सद रहे थे सुरक्षित अंतर पर से, लेकिन अगर israel palestine को खाली कर देता है तो पैलेस्टीनी इनके गले का फंदा हो जाएगा। इसलिए israel में रहते 25% अरब भी दंगों पर उतर आए, लेकिन चूंकि यहूदी हिंदू नहीं है, इनको भी अपनी भूल समझा देंगे वे। कुल मिलाकर मामला काफी इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। जय हिंद।